नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके GATE Wallah चैनल पे। तो यार मैं आपसे आज बात करने वाला हूं भाई electrical engineering के लिए Top Universities हिंदुस्तान में इस वक्त कौन से हैं, और ये बात करने के लिए इससे अच्छा वक्त हमें साल में नहीं मिल सकता था। किस लिए? क्योंकि भाई बहुत सारे बच्चे अभी अभी प्रिपरेशन मोड चालू किए हैं, तो उनको अपना टारगेट पता होना बहुत ज़रूरी है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी कि उनका टारगेट क्या है, ठीक है, वो जीवन में क्या करना चाहते हैं और कहाँ से उनके सपनों को उनकी उड़ान मिलेगी, ठीक है। तो इसका सबसे अच्छा पैमाना ये है कि भाई कोई सरकारी संस्था ही हमें बता दे कि भाई ये ये हमारे देश में सबसे अच्छी यूनिवर्सिटियां हैं, ये इनकी रैंक है। तो इस कारण मैंने शुरू में कहा था कि भाई साल का सबसे अच्छा वक्त है इस बारे में बात करने के लिए, क्योंकि एनआईआरएफ ने अपनी रैंकिंग जारी कर दी है, ठीक है। एनआईआरएफ का गठन भारतीय सरकार ने ही, भारत सरकार ने ही 2016 में किया था कि भाई आप हमें हर साल अपने एक पैमाने बनाएं, नाप के बताएं कि कौन सा यूनिवर्सिटी अच्छा कर रहा है, कौन सा यूनिवर्सिटी खराब कर रहा है, क्या इनकी रैंकिंग है, क्या क्या इनके पैमाने हैं। तो ये पूरी रैंकिंग अभी अभी चार पाँच दिन पहले आउट हुई है, तो उसके बेसिस पे मैं आपके लिए लेके आया हूं कि electrical engineering के जो बच्चे हैं वो अगर इंडिया के अंदर रह के अपना मास्टर्स परस्यू करना चाहते हैं और तो भारत के अंदर सबसे Top Universities इनके लिए कौन कौन सी है, ठीक है। ऑफकोर्स सी बात है, GATE एग्ज़ाम एक ऐसा एग्ज़ाम है जो आपको इंडिया के बाहर भी अपॉर्चुनिटी देता है, ठीक है। जैसे आपके पास एनयूएस हो गया, नेशनल यूनिवर्सिटी ऑफ सिंगापुर हो गया, जर्मनी के कुछ कॉलेज जो कि काफ़ी विख्यात है इंजीनियरिंग के दुनिया में, वहाँ पे भी जाके आप अपना एमएस परस्यू कर सकते हैं अपने GATE स्कोर कार्ड का इस्तेमाल करते हुए, इसमें कोई शक की बात नहीं है। लेकिन अगर हम बात करना चाहते हैं कि भाई हमें इंडिया में ही रहना है, इंडिया के जो आईआईटीज़ हैं इनकी जो वर्ल्ड मार्केट में इमेज है एब्सोल्युटली सुपर्ब, मतलब आप देख सकते हैं कि भाई गूगल जैसी बड़ी कंपनी का सीईओ जो है वो भी एक आईआईटीएन ही है, है ना। तो भाई जो भारत के आईआईटीज है इनका लोहा तो पूरा दुनिया मान चुका है, ठीक है। और एनआईआरएफ की रैंकिंग में भी ये लोहा हमें दिखाई देता है, ठीक है। क्योंकि अगर आप अपनी ओवरऑल यूनिवर्सिटीज़ वाली रैंकिंग खोलेंगे, ओवरऑल यूनिवर्सिटीज़ मतलब ओवरऑल मतलब जिसमें सभी काउंट होते हैं, मेडिकल काउंट होता है, आर्किटेक्चर काउंट होता है, जेएनयू आ जाता है, आर्ट्स के सारे आ जाते हैं, उस लिस्ट में भी आप देखेंगे तो टॉप टेन में वर्चस्व है आईआईटीज़ का, ठीक है। टॉप टेन में केवल आपको आईआईटी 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 ही दिखाई देंगे, है ना। तो मैं आपसे बस ये कहना चाहता हूँ कि अगर आप electrical engineering के स्टूडेंट हैं और आप मास्टर्स करना चाहते हैं तो मास्टर्स करने के आपके मन में दो कारण हो सकते हैं। पहला तो आप रिसर्च साइड में इंटरेस्टेड हैं, दूसरा आप उस आईआईटी से प्लेसमेंट के लिए इंटरेस्टेड हैं, ठीक है। तो अगर मैं ओवरऑल रैंकिंग की बात करूं जो हमको एनआईआरएफ ने दे रखी है, ठीक है, तो वो रैंकिंग यहाँ मेरे सामने देखने को मिल रही है आपको, ठीक है। सबसे पहला रैंकिंग जो है भाई वो मिला है आईआईटी मद्रास को। मैं ओवरऑल के कैटेगरी में काउंटिंग करके आपको बता रहा हूं, लेकिन एक सेकेंड कैटेगरी है जहां पे रिसर्च बेस्ड इंस्टीट्यूट्स पे कैटेगराइजेशन किया गया है, रिसर्च बेसिस पे आपको दिया गया है। तो भाई आईएससी बैंगलोर जो है आपके पास ये रिसर्च में नंबर वन है, फर्स्ट इसको रैंकिंग मिला है किसमें, रिसर्च में। रिसर्च में इसकी रैंकिंग जो है वो एब्सोल्युटली नंबर वन रैंकिंग है किसमें, आईएससी बैंगलोर की ranking is the first number one rank IISc Bangalore, ठीक है। तो आईएससी बेंगलुरु जो है, ठीक है भाई, इसकी स्थापना तो जेआरडी टाटा साहब ने की थी, ठीक है, काफ़ी फंडिंग वंडिंग करके बनाई थी और आज के डेट में हिंदुस्तान का सबसे बड़ा रिसर्च इंस्टीट्यूट है। तो अगर आपका मास्टर्स करने का मन electrical engineering में है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल के किसी भी सब टॉपिक्स पे भी है, जैसे कि भाई वीएलएसआई में भी आपका इंटरेस्ट है, तो भाई सबसे जोरदार जानदार शानदार जगह एमएस और एमटेक करने के लिए वो कौन है, वो आपके पास आईएससी बेंगलुरु देखने को मिल रहा है। रिसर्च की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है। बाकी अगर आप देखेंगे ओवरऑल रैंकिंग तो IISc Madras, Delhi, Bombay, Kanpur, KGP, Guwahati, IIT BHU, ये पूरे के पूरे रैंकिंग है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये रैंकिंग आपको देखने को मिल जा रही है किसमें, ये रैंकिंग आपको देखने को मिल जा रही है आपके एनआईआरएफ की रैंकिंग में, एनआईआरएफ की रैंकिंग में, ठीक है। तो अगर आप कोई भी डिसीजन लेना चाहते हैं, प्लेसमेंट का अगर आपका एजेंडा है, तो प्लेसमेंट के लिए मैं कहूंगा कि भाई मद्रास, दिल्ली और बॉम्बे भारी है। रिसर्च करना चाहते हैं, पीएचडी करना चाहते हैं, वर्ल्ड वाइड आप देखना चाहते हैं रिसर्च का लेवल क्या है, रिसर्च कैसे करते हैं, रिसर्च के लिए अगर आपको क्या बोलते हैं सर्विसेज चाहिए है ना, अच्छे लैब चाहिए, तो आईएससी बैंगलोर से बढ़िया जगह हिंदुस्तान में कोई भी नहीं है, ठीक है। बाकी प्लेसमेंट ओरिएंटेड अगर आप हैं तो फिर आपको सारे चीज़ों को, डिपार्टमेंट्स को रख के तराजू पे नापना पड़ेगा कि आप पावर Electronics में कर रहे हैं, पावर सिस्टम में कर रहे हैं, ठीक है, आप वीएलएसआई में कर रहे हैं, आप किस ब्रांच में करना चाह रहे हैं, इसको बढ़िया से आप रख के नाप के डिसाइड कर सकते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो भाई ये मैंने आपको एकदम सही से बता दिया है कि भाई ये आईएससी बैंगलोर हो गया रिसर्च में top, placement wise Madras, Delhi, Bombay, ये तीनों डोमिनेंट है अपने अपने ब्रांचेस में। बॉम्बे खास करके काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंट है अपने एक दो ब्रांचेस में मैग्नीट्यूड को लेके, ठीक है। बट आपको डिसीजन लेना है तो फिर उसके लिए हम डिफरेंट बात करेंगे, अभी वो जोन नहीं है, ठीक है। अगले साल जब आपका GATE का पेपर हो जाएगा तो हम डेफिनेटली उस पर बात करेंगे, ठीक है। तो आपके मन में कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ आप मुझे बता दें, है ना।